अस्सलाम दोस्तों। छोटे पौधों के ऊपर बहुत ज़्यादा बीमारियाँ और बहुत जल्दी बीमारी का हमला होता है। कोई भी कीड़ा इसके ऊपर अटैक कर देता है क्योंकि इसके अंदर वो will power नहीं होती, इनके पत्तों के अंदर वो ताकत नहीं होती कि ये किसी भी कीड़े का मुकाबला कर सकें क्योंकि इनकी जड़ें जो हैं मिट्टी के अंदर अभी अच्छे तरीके से डेवलप नहीं हुई होती। तो अगर इनके ऊपर ऐसे में कोई भी बीमारी, कोई भी कीड़ा लग जाता है तो ये वहीं पर ख़त्म हो जाते हैं, ये बीमारी के साथ नहीं लड़ पाते। तो इसीलिए मैं आज आपको ऐसी spray banane ka tarika बताने वाला हूँ जो कि छोटे पौधों के लिए बहुत बेस्ट है, क्योंकि ऐसी स्प्रे इनके लिए चाहिए जो कि इनको नुकसान भी ना पहुँचाए और कीड़ों, कीड़े मकोड़ों से लड़ने में मदद भी करे। तो जो मैं spray banane ka tarika बताने वाला हूँ वो आप फुली ऑर्गेनिक अपने घर पर फ्री में तैयार कर सकते हैं और चंद घंटों में तैयार कर सकते हैं। ये स्प्रे ना सिर्फ आप बड़े पौधों के ऊपर बल्कि छोटे पौधों के ऊपर आसानी से कर सकते हैं। इस स्प्रे का किसी भी पौधे के ऊपर कोई भी नुकसान नहीं। तो चलिए दोस्तों, ये spray banane ka tarika सीखते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो भाई के चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली video का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। दोस्तों, ये पावरफुल और ऑर्गेनिक pesticide बनाने के लिए हमारे पास ये तीन चीज़ें मौजूद होनी चाहिए जो कि हमारे किचन में हमें आसानी से मिल जाएंगी और फ्री में मिल जाएंगी। ये देख सकते हैं कि सबसे पहले मेरे पास ये दालचीनी मौजूद है। ये लकड़ी जो गरम मसाले में, मसालों में हम यूज़ करते हैं, अपने खानों में यूज़ करते हैं, तो ये आपके पास किचन में आसानी से आपको मिल जाएगी। उसके बाद जी हमारे पास मौजूद है लौंग। लौंग भी आपको आसानी से आपके किचन में मिल जाएगी। ये इतना पावरफुल pesticide बनाने में हमें मदद करेगा कि आप हैरान हो जाएंगे कि ये हमारे किचन में पड़ी हुई चीज़ इतनी पावरफुल है कि हमारे गार्डन में मौजूद कोई भी बीमारी को आसानी से ख़त्म कर सकती है। उसके बाद मेरे पास ये लेमन मौजूद है, आधा आपने लेमन ले लेना है, तो आपको ये भी आपके किचन से ही मिलेगा। अब करना क्या है कि आपने किसी भी बर्तन के अंदर, तकरीबन छोटे से बर्तन के अंदर आपने आधा लीटर पानी जो है वो बॉयल कर लेना है, गर्म कर लेना है। एक दफ़ा आपने उसे उबाल लेना है। उबालने के बाद आपने ये तीनों चीज़ें उसके अंदर डिप कर देनी है, भिगो कर रख देनी है। तकरीबन तकरीबन हम इन तीनों चीज़ों को दो घंटे के लिए उस गर्म पानी के अंदर भिगो कर रखेंगे तो ये इनका जो असर होगा उस पानी के अंदर आ जाएगा और हमारी स्प्रे तैयार हो जाएगी। तो मैं जैसे कि आपको दिखाता हूँ कि मैंने पहले से ही ये तीनों चीज़ें, ये देखें, एक छोटे से बर्तन के अंदर मैंने पानी गर्म किया और ये तीनों चीज़ें मैंने पहले से ही तैयार करके रखी हुई हैं। तो आपने भी बिल्कुल ऐसे ही तकरीबन आपने पाँच से छः लौंग लेने हैं और तीन से चार ये दालचीनी की लकड़ी जो है ये देख सकते हैं और आधा लेमन आपने इस पानी के अंदर तकरीबन दो घंटे के लिए भिगो कर रख देना है और दो घंटे के बाद हमारा जो pesticide होगा वो बिल्कुल रेडी हो जाएगा, तैयार हो जाएगा अपने पौधों पर अप्लाई करने के लिए। इन तीनों चीज़ों के अंदर ऐसी ताकत मौजूद है, जैसे कि लौंग के अंदर ऐसी स्मेल मौजूद है और इसके अंदर ऐसी ताकत मौजूद है जो आपके पौधों के ऊपर लगी हुई बीमारी, जो सख्त से सख्त भी बीमारी है, जो आप बार बार spray कर चुके हैं लेकिन ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही, ये लौंग जो है उसे भी ख़त्म कर देगी। और दालचीनी का भी यही काम है। लेमन का ये फ़ायदा होगा कि ये आपके पौधों के पत्तों को जो है अच्छी ग्रोथ में मदद भी करेगा और इनके जो हमारे पौधे के पत्ते जो हैं कीड़ों की वजह से ख़राब हो चुके हैं, ये लेमन, आधा लेमन, ये ये इन पत्तों को रिपेयर करने का भी काम करेगा। तो ये हमारा pesticide बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब हम इसे इस्तेमाल कैसे करेंगे कि आपने किसी भी बोतल के अंदर तकरीबन एक लीटर पानी ले लेना है और इसके अंदर ये जो हमने pesticide तैयार किया है, इसका आपने तकरीबन तीन से चार चम्मच एक एक लीटर पानी के अंदर आपने ऐड कर लेने हैं। तो ये तीन से चार चम्मच मैंने इस पानी के अंदर ऐड कर लिए हैं। अब हम इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और इन्हें अपने पौधों के ऊपर अप्लाई करेंगे। तो आप इस spray को तकरीबन हर दस दिन के बाद spray कर सकते हैं हर पौधे के ऊपर, चाहे पौधे के ऊपर किसी कीड़े ने हमला किया है या नहीं किया। अगर आप हर दस दिन बाद इस spray को करते रहते हैं अपने पौधे के ऊपर, इस pesticide को spray कर देते हैं तो आपके पौधों के ऊपर कोई भी बीमारी कभी भी अटैक नहीं करेगी। चाहे वो आपके छोटे पौधे हैं, चाहे वो आपके बड़े पौधे हैं, ऐसे आपने अपने पौधों को अच्छे तरीके से इस लिक्विड से नहला देना है। ये ना सिर्फ pesticide का काम करेगा, फंगिसाइड का भी काम करेगा और दूसरा हमारे पौधों के जो पत्ते ख़राब हो चुके हैं इनको रिपेयर करने में भी मदद करेगा। तो उम्मीद करता हूँ ये छोटी सी video आपको पसंद आई होगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो भाई के चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली video का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके।